हेलो बच्चो अब हम आगे नए चैप्टर पे साम एप्लिकेशन ऑफ टिग्नोमेट्री इस चैप्टर में क्या है इस चैप्टर में हम पिछले ही चैप्टर के रेशो और आइडेंटिटीज वगएरा लेके आगे देखेंगे में क्या है इसमें जैसे हम हाइट और डिस्टेंस वाले कोशन करते है ना उसी तरीके के है लेकिन इसमें दो कॉंसेप्ट है दोनों मैं आपको समझाते हैं देखो एक पहले है जब कोई नीचे खड़ा हो और उपर बिल्डिंग की तरफ देख रहा हो जैसे ये एक मालो एक य माली है और कोई नीचे खड़ा है तो वो क्या है ऑप्जरवर हैं वह अगर वैजकते हैं तो वह हो एक कि लाइन ऐफ साइड बनेगी अब इसमें से हमें एक चीज दे रख्योंगी एक तो एंगल ओफ एलिवेशन दे रख्योंगा और एक इन दोनों में से कोई एक चीज दे रख्योंगी या तो लाइन ओव साइट दे रख्योंगी या होरीजोंटल साइट यह दे रख्या होगा ठीक है एक दूसरा केस क्या है अगर कोई building के उपर खड़ा है और नीचे की तरफ देख रहा है तो observer होगे यह तो आपको पता ही है कि यह observer है यह देख रहा है और इसको यह नीचे देख रहा है तो यह line of side हो जाएगी और यह horizontal हो जाएगा और जो यह angle बनेगा यह होगा angle of depression इस तरीके से हम दो angle हमारे पास ह होंगे या तो angle of depression या angle of elevation एंगल ओफ elevation कब बनता है जब observer नीचे से उपर की तरफ देख रहा होता है और angle of depression कब बनता है जब observer उपर से नीचे की तरफ देख रहा है तो आप देखो इनी चीजों का यूज करके हम आगे के questions करेंगे आगे के questions जो है इस chapter के वह हमारे regular जो हमा गटना गटती रहती है ना उसी के according है उसको आप देखते हैं हम आगे के questions में और करते हैं कि अ